फ्रेंड्स, welcome to my रसोई। मैं हूँ सोनल। तो आज हम बनाने जा रहे हैं चना मसाला। ये बिगनर्स के लिए बहुत ही आसान रेसिपी होगी। तो चलिए हम स्टार्ट करते हैं। तो हम लेंगे बॉइल्ड चने, आलू, हल्दी, red chilli powder, धनिया पाउडर, नमक, जीरा, kitchen king masala, करी पत्ता और नींबू। मैंने एक कढ़ाई में तेल में जीरा, हींग और करी पत्ता का जौक डाल दिया था। अब इसमें हम कटे हुए आलू डालेंगे। इसे हम अच्छे से पकाएंगे। पाँच से छः मिनट तक धीमी आंच में ही इसे हमें पकाना है, जब तक ये अच्छे से कुक ना हो जाए। जब पाँच छः मिनट के बाद कुक हो जाए तब इसमें हम सारे मसाले ऐड कर लेंगे। अब मसाले में हम डाल देंगे हल्दी, red chilli powder, धनिया पाउडर, स्वाद अनुसार नमक, kitchen king masala. जो चने थे उसे मैंने पाँच से छः घंटे अच्छे से भिगो के रख दिए थे और पाँच से छः whistle में अच्छे से बॉईल कर लिया था। चने अगर अच्छे से बॉईल हो जाए तो बहुत ही टेस्टी लगते हैं। इसे आप कभी भी साइड डिश की तरह ये सब्जी को ज़रूर ट्राई कीजिए, ये बहुत ही टेस्टी बनता है। देखिए अभी हमारे आलू ऑलमोस्ट कुक होने आ गए हैं और उसका कलर भी अच्छा चेंज हो गया है। अब इस स्टेज पे हम इसमें डाल देंगे हमारे जो उबले हुए चने हैं उसको हम इसमें ऐड कर लेंगे और इसे अच्छे से हम दो से तीन मिनट तक पकाएंगे जब तक ये सारे मसाले इसमें मिक्स ना हो जाए। देखिए ये अच्छे से मिक्स हो गया है। अगर आप चाहें तो हल्का सा पानी डाल सकते हैं। अब इसमें हम डाल देंगे थोड़ा सा chat masala और नींबू। इससे थोड़ा सा टेस्ट भी इसका अच्छे से चेंज हो जाएगा और ये टेस्टी लगेगा। अब इसे हम अच्छे से बॉईल होने के लिए रखेंगे। थोड़ी देर हम इस पर थोड़ा लीड लगा लेंगे तो पाँच से छः मिनट तक इसे हम इसी तरह से पकने रख देंगे। देखिए अब लीड लगाने के बाद इसे हम छोड़ देंगे छः मिनट तक, तब तक ये अच्छे से कुक हो जाएगा। हमारे चने बहुत ही अच्छे से कुक हो गए हैं। अब ये सर्विंग के लिए रेडी है। तो अब इसे मैं निकाल लूँगी सर्विंग बॉल में। इस तरह से आप इसे सर्विंग बॉल में निकाल के इस तरह से धनिया पत्ता से गार्निश कर लीजिए। आप इसे साइड डिश की तरह ज़रूर बनाइए, बहुत ही आसान रेसिपी है। आप इसे ज़रूर पसंद करेंगे, तो आप इसे ज़रूर ट्राई कीजिए and keep watching my channel. Thank you.